तो आकांक्षा दुबे को लेकर दो प्रकार की खबर चल रही है। सबसे पहली खबर चल रही है कि उत्तर प्रदेश की पुलिस समर सिंह को ढूंढ रही है, लेकिन समर सिंह गायब हो चुके हैं। समर सिंह के बारे में किसी को कुछ पता नहीं चल पा रहा है कि समर सिंह कहां पर है। और दूसरी खबर चल रही है कि रात को दो बजे के करीब जो लड़का आकांक्षा दुबे के साथ होटल के कमरे में गया था और सत्रह मिनट तक होटल के कमरे में आकांक्षा दुबे के साथ मौजूद था, उस लड़के को उत्तर प्रदेश की पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। वह लड़का कह रहा है कि हमको आकांक्षा दुबे ने फोन किया था, कहा था कि हमको होटल तक छोड़ दो, तो हम सिर्फ आकांक्षा दुबे को होटल तक छोड़ने आए। लेकिन पुलिस पूछताछ कर रही है कि सत्रह मिनट तक कमरे के अंदर वह मौजूद क्यों था, क्या बातचीत हो रही थी। और पुलिस समर सिंह की कहा जा रहा है कि तलाश में लगी है, लेकिन समर सिंह गायब हो चुके हैं। अब आकांक्षा दुबे के जो आकांक्षा दुबे के साथ घटना हुई है, इसको लेकर तमाम प्रकार की खबरें चल रही हैं। इसमें ही भोजपुरी की अभिनेत्री काजल राघवानी ने एक पोस्ट किया है कि आखिरी बार तुमने जो बताया था वो सच साबित हुआ। अब काजल राघवानी क्या इशारा कर रही हैं, आगे एक एक करके पूरी खबर, सारा जानकारी अब तक जो सामने आया है आपको बताएंगे। बाकी हमारा नाम मोहित कुमार सिंह है और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। सबसे पहले अगर काजल राघवानी के बारे में बातचीत करें तो वो लिखती हैं कि तुम्हारा डर सही साबित हुआ आज, और तुमने अपने डर को अपनी बहादुरी के सामने जीता दिया। इसके अगला वाला लाइन सुनिएगा कि दूसरे शूटिंग पर जाने से पहले तुमने अपनी फीलिंग्स सबसे शेयर की थी। यह बात काजल राघवानी कहती हैं कि किसी दूसरे सेट पर शूटिंग के लिए जाने के पहले तुमने अपनी फीलिंग्स को सबके साथ बताया था, और यही सबसे बड़ी बात है। इसके बाद नीचे काजल राघवानी कहती हैं कि अब जिस बात का डर था तुम्हें, जिस बात की फिक्र थी, शायद अब नहीं होगी। अब जहां भी हो शेरनी बनकर ही रहना और अपने हर सपने को पूरा करना, और उम्मीद है तुम्हें वो हर खुशी मिलेगी जो तुम्हें यहां नहीं मिल पाई। मगर मैं ये भी कभी नहीं यकीन करूंगी कि तुम खुद को खत्म कर सकती हो। बाकी ईश्वर है और तुम्हारे जान की कीमत आज नहीं तो कल वो जरूर चुकवाएंगे। अब काजल राघवानी किसको कहती हैं कि भगवान किससे जान की कीमत चुकवाएगा, यह सबसे बड़ा आप कह सकते हैं कि सवाल है कि काजल राघवानी जैसा कहती हैं कि दूसरे सेट पर जाने के पहले तुमने अपना फीलिंग्स बताया था, वो सच साबित हो गया, तुमने जो शेयर किया वो सच साबित हो गया, और तुम्हारे साथ अब वैसा कुछ नहीं हो सकता है क्योंकि तुमने अपने डर को बहादुरी के सामने जिता दिया। तो आखिरकार आकांक्षा दुबे को किस बात का डर था? आकांक्षा दुबे के जिंदगी में कुछ तो चल रहा था जिसके बारे में उन्होंने सेट पर मौजूद कुछ खास लोगों से चर्चा की थी, उसको शेयर किया था, जिसको काजल राघवानी कहती हैं। और यहां पर काजल राघवानी कहती हैं कि भगवान इसकी कीमत चुकवाएंगे। और आखिरकार आकांक्षा दुबे के पीछे कौन था जिसके लिए काजल राघवानी कहती हैं कि भगवान यह कीमत चुकवाएंगे?
बाकी अब तक जो अपडेट पुलिस की तरफ से दी जा रही है उसके मुताबिक आखिरी रात को जो लड़का आकांक्षा दुबे को छोड़ने होटल के कमरे में गया वो लड़का गिरफ्तार हो चुका है। अब उस लड़के से पुलिस पूछ रही है कि 17 मिनट तक होटल के कमरे में बैठकर क्या बातचीत हुई। एक और बात कही जा रही है कि होटल के कमरे का लाइट उस 17 मिनट के दौरान बंद रहा और पुलिस इस बात की भी पूछताछ कर रही है कि अगर वह दोस्त था, आकांक्षा दुबे को होटल में छोड़ने आया तो वह छोड़कर चुपचाप वहां से चला जाता, लेकिन वो उतना देर तक साथ में क्या करता रहा, कमरे के अंदर क्या बातचीत हुई आकांक्षा दुबे और उसके बीच, क्योंकि इसी के बाद आकांक्षा दुबे कुछ मिनट के अंदर लाइव आकर रोने लगती हैं। और फिलहाल समर सिंह के बारे में कहा जा रहा है कि समर सिंह गायब हो चुके हैं। समर सिंह को उत्तर प्रदेश की पुलिस खोज रही है, ढूंढ रही है, लेकिन समर सिंह के बारे में कोई अता पता नहीं है। समर सिंह के बारे में कोई पता नहीं लगा पा रहा है कि समर सिंह इस वक्त पर कहां पर है। फिलहाल कई सारी अब कह सकते हैं कि कहानियां निकलकर धीरे धीरे सामने आ रही हैं कि आकांक्षा दुबे ने कुछ बताया था, अपने करीबी लोगों को शेयर किया था और इसी बात को काजल राघवानी कहती हैं कि जिसका डर था वही तुम्हारे साथ हुआ या अब ऐसा तुम्हारे साथ नहीं होगा क्योंकि तुम जंग जीत चुकी हो। बाकी आकांक्षा दुबे के पूरे के पूरे प्रकरण में उत्तर प्रदेश की पुलिस पूछताछ कर रही है। समर सिंह के बारे में कहा जा रहा है कि उनकी गिरफ्तारी होगी तो निश्चित तौर पर कुछ बड़ा सामने आएगा। अब आगे क्या कुछ हो पाता है, क्या कुछ सामने निकल कर आता है, जो भी जानकारी, जो भी नया अपडेट आएगा हम आप तक पहुंचाएंगे। लेकिन अब तक जो जानकारी आई थी उसे हमने आप तक पहुंचाया है। आपकी इस पर प्रतिक्रिया क्या है कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। अब अंत में मेरा नाम मोहित कुमार सिंह है, कैमरे के विशाल खड़े हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।